इस्टुडेंट हमारा सामने क्वेश्चिन है क्लास्टेंथ एक्सराइज 1.2 क्वेश्चिन नुबर 3 फाइंड लिए लिए मैंड एक्सिए फॉलोईंग इंटीजर वाइपलाइं दे प्राइम फेक्टराइजेशन मेथड नीचे देगे जो नंबर से हैं इंटीजर है उनके फेक्टराइजेशन मेथड वीदी से ल्सेम और हैंड करना है फर्स्ट इसका 12,15 & 21 सेगंड 17,23 & 29 थर्ड वन इज एट,9 & 25 ओके इसको शुरुआत करते हैं प्राइम इसका फ्राइम फेक्टराइजेशन करेंगे उसके बाद सब्सक्राइजेशन करेंगे प्राइम फेक्टराइजेशन निकालता हैं इसके 12 है 12 का प्राइम फेक्टर किनारे पी 2 है यानि 1 से 2 है 2 से 6 टाइम 2 से 3 टाइम और 3 से 1 टाइम तो 12 को लिख सकते हैं 2 x 2 x 3 ऐसे 15 को 3 से 5 टाइम और 5 से 1 टाइम ऐसे 21 का निकालेंगे 2 1 3 यानि 3 से होगा 7 टाइम 7 से 1 टाइम नहीं भी ऐसे लिख देंगे प्राइम फेक्टर के प्रोडेक्ट की फोर्म में 15 इक्वल टू 3 मुल्टिप्लिकेशन 5 इंटो 1 एंट 21 को 3 इंटो 7 इंटो 1 ओके निकालते हैं इसका है से एफ कि ऐसे हाइस्ट कॉमन फेक्टर ऐसा फेक्टर तो तीनों में कॉमन हो यहां दिके टू नीचे टू कहीं इसके फेक्टर में ने 21 की फेक्टर में 3 हाँ यास 3 12 में भी आ रहा है 15 में भी और 21 में भी तो क्या लेंगे इसको ओनली 3 तो कॉमन फेक्टर ओनली क्या है 3 तो HCM हो जाएगा इसका 3 अब निकालते है LCM LCM ओफ 12 15 and 21 ओके इसमें क्या गरते हैं जो प्रेक्टर है 2 x 2 और 3 यहां वान टाइम यहां वान टाइम यहां वान टाइम ओनली वान टाइम देंगे अगला 5 और नेश्ट 7 इनका प्रूडेक्ट करने पर यहां जाएगा 420 ओके स्टुडेंट इस फरकार से हम इसका LCM और HCM फाइंड कर सकते हैं देखते हैं नेश्ट के लिए नेश्ट है सेगंड 17 29 and 23 तो 17 प्राइम नंबर 23 प्राइम नंबर और 29 भी प्राइम नंबर प्राइम नंबर खुद के अलावा वान से डिविजिवल होते हैं और किसी से नहीं होते हैं तो 17 से वन टाइम 23 से वन टाइम और 29 से वन टाइम तो उसको प्रोडेक्ट फॉर्म में लिखेंगे 17 इक्वल टू 17 मल्टिप्लिकेशन वन 23 इक्वल्स 23 इन्टु 1 29 को लिखेंगे 29 इन्टु 1 आप लिखेंगे इसमें कॉमन रूप में कॉमन फेक्टर जो प्राइम नंबर है वो अनली वन ही तीनों में कॉमन है तो हाइस्ट कॉमन फेक्टर क्या हो जाएगा SCF इसका SCF इसका 17 23 और 29 का 1 और LCM LCM of 17 23 और 29 इन्टिनों का प्रोडेक्ट हो जाएगा 17 मल्टिप्लिकेशन 23 इन्टु 29 इसका प्रोडेक्ट कर लेंगे आप प्रोडेक्ट करके आया है 11 339 ओके थर्ड है 8 9 & 25 का LCM और HCF निकारना है 8 2 से 4 ताइम 2 से 2 और 2 से 1 ताइम ऐसे ही 9 को 3 से हो रहा है 3 3 जा 9 3 जा 3 और 5 से 5 5 जा 25 5 जा 5 तो प्रोडेक्ट फॉम में लेंगे 8 इक्वल 2 2 मल्टिप्लिकेशन 2 मल्टिप्लिकेशन 2 इन्टू 1 और 9 को लिखेंगे 9 3 इन्टू 3 2 1 और 25 इक्वल 5 इन्टू 5 इन्टू 1 इसलिए क्याने का लेंगे HCF of 8 9 & 25 का देखें कॉमन फैक्टर तीनों में है 2 यहां 9 इसमें नहीं है 2 और इसमें भी नहीं है ऐसे 3 देखें उपर में भी नहीं नीचे भी नहीं क्यों क्यों वन है तो इसका HCF आज जाएगा 1 और LCM कि LCM 8 9 & 25 कि देखें कि LCM में क्या करते हैं प्रतेम जो प्राइम नंबर है उसका में पावर लेते हैं चाहिए वो तीनों टर्म में हो या किसी दो टर्म में हो तो की में टो किन टाइम आया वाएं टू थ्री तो टू ट्री टाइम नेंगे और थ्री को कि टू टाइम ऐसे ही फाइब फाइब इन्टू फाइब इसका प्रोडेक्ट आ जाएगा थ्री ठीज़ा नाइन नाइन ने तू जा एटीन आ टू फाइब या टैन ट्री तेन टैन जा हंडरेड टाइट हंडीड इंट्व एटीं एटीन हंडर्ड गोष्च यह था आपका का LCM और HCF कैसे हम प्राइम फेक्टर एजिशन मेथड़ से ग्याद कर सकते हैं मिलते हैं स्टुडेंट नेस्ट कुश्चिन के साथ थैंक यू